पंद्वीर के निर्मार से जुड़ा हुआ माननी अध्यक्ष महोदय 9 नवंबर 2019 9 नवंबर 2019 को मैं करतारपूर साहब परिडोर के लोकारपन हेतू पंजाब में था गुरु नानक देव जी का पांसो पचास्वा प्रकाश परव था बहुत ही पवित्र वातावरन था उसी दिव्य वातावरन में मुझे देश की सरवोच्छ अदालत वरा राम जन्ब भूमी विशे पर दिये गए आईतियासिक फैसले के बारे में पता चला था इस फैसले में माननिय सरवोच्च न्यायले ने कहा था कि स्री राम जन्ब भूमी के विवादि स्थल के भीतरी और बाहरी आंगन पर राम लला विराजमान का ही स्वामित्व है माननिय उच्चतम न्यायले ने अपने आदेश में ये भी कहा था कि केंद्र और राज्य सरकार आपस में परामश करके सुन्नी सेंट्रल वकब बॉड को पाँच एकर जमीन आवन्टिव करें माननिय अद्दक जी मुझे आज इस सदन को पूरे देश को ये बताते हुए बहुत ही खुशी हो रही है कि आज सुबर केंद्रिय मंत्री मंडल की हुई बैठक में सुप्रिम कोड के आदेशों को ध्यान में रखते हुए इस दिशा में महत्वपूर्ण निर्णे लिए गए है मेरी सरकार ने सुप्रिम कोड के निर्देशानु सार स्री राम जन्मस्थली पर भगवान स्री राम के भव्य मंदिर के निर्मान के लिए और इससे सम्मंदित अन्य विशहों के लिए एक ब्रहद योजना तैयार की है सुप्रिम कोड के आदेशों के अनुसार एक स्वायत्त ट्रस्ट स्री राम जन्मभूमी तिर्तक्षेत्र ट्रस का नाम होगा स्री राम जन्मभूमी तिर्तक्षेत्र स्री राम जन्मभूमी तिर्तक्षेत्र का गठन करने का प्रस्ताव पारित किया गया है ये ट्रस्ट अयोध्या में भगवान स्री राम की जन्मस्थली पर भव्य और दिव्य स्री राम मंदिर के निर्मान और उससे सम्मंदित विशो उपर निर्ने लेने के लिए पूर्ण रुप से स्वतंत्र होगा माननिय सर्वच अदालत के आदेश अनुसार गहन विचार विमर्ष और समवात के बाद अयोध्या में पांच एकर जमीन सुन्नी वकप बोड़ को आवंटित करने का अनुरोथ उत्तर प्रदेश सरकार से किया गया इस पर राज सरकार ने भी अपनी सहमति प्रदान कर दी है मानिय अद्यक जी भारत की प्राण बायू में भारत के आदर्शों में भारत की मर्यादाओं में भगवान सी राम की महत्ता और अयोध्या की एतियासिक्ता से अयोध्या धाम की पवित्रता से हम सभी भली भाती परिचीद है अयोध्या में भगवान सी राम के भव्य मंदिर के निर्मान वरतमान और भविश्व में राम लला के दर्शन करने के लिए आने वाले स्रद्धानों की संख्या और उनकी भावनाओं को ध्यान में रखते विए सरकार द्वारा एक और महत्वकून निर्णे लिया गया है मेरी सरकार ने फैसला किया है कि अयोध्या कानून के तहट अधिग्रुहित संपुर्ण भूमी जो लगबग 67.703 एकड है और जिसमें भीतरी और बाहरी आंगन भी सम्मिली थाए उसे नवगठीत स्री राम जन्ब भूमी तीर्तक्षेत्र को हस्तार्न तरिक किया जाए मानिय देश महोदय नव नवंबर को राम जन्ब भूमी पर फैसला आने के बाद सभी देश वासियों ने अपनी लोकतंत्रिक व्यवस्ताओं पर पूर्ण विस्वाद जताते हुए बहुती परिपक्पता का उदाहरन दिया था मैं आज सदन में देश वासियों के इस परिपक्प व्यवार की बूरी बूरी प्रसंसा करता हूँ मानिय देश से हमारी संस्कृती हमारी परंपराएं हमें वसुधय कुटुम कम और सरवे भवन्तु सुकिनः का दर्शन देती है इसी भावना के साथ आगे बढ़ने की प्रेणा भी देती है हिंदुस्तान में हर पंत के लोग चाहे वो हिंदू हो मुस्लिम हो, सीख हो, इसाई हो, बवद, पार्शी और जैन हो हम सभी एक ब्रहत परिवार के ही सदस्य है इस परिवार के हर सदस्य का विकास हो वो सुखी रहे, स्वस्त रहे, सम्रुद्ध बने देश का विकास हो, इसी भावना के साथ मेरी सरकार सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंत्र पर चल रही है आईए, आईए इस अहितिहासिक छण में हम सभी सदस्य मिलकर अयोध्या में स्री राम धाम के जिर्णोधार के लिए बव्य राम मंदिर के निर्वान के लिए एक स्वर में अपना समर्धन दे आईए